वेलकम फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप Intraday Trading किस तरह से करेंगे, बाई और सेल का क्या प्रोसेस है। इस वीडियो में Live Demo हम आपको दिखाने वाले हैं। सबसे पहले आपको अपनी ऐप ओपन कर लेनी है। जैसे ही आपने अपनी ऐप ओपन कर ली तो आप अपना जो स्टॉक है, जो शेयर है जिसमें आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं Intraday, सिंपली उसको चूज कर लेना है। मान लीजिए कि हम आइडिया में करना चाहते हैं, सबसे पहले आप आइडिया को ऐड कर सकते हैं। तो इसमें हमने ऐड कर लिया। ऐड करने के बाद सिंपली आइडिया के ऊपर हमने टिक कर दिया। टिक करने के बाद देखिए आपके सामने दो ऑप्शन है, बाई और सेल का। सिंपली हमें सबसे पहले इसको बाई करना होगा Intraday के लिए, तो बाइक पर सिंपली क्लिक कर दिया। जैसे हमने क्लिक कर दिया तो आपके सामने ऑप्शन आ जाता है कि सबसे ऊपर आप दिख-, देख रहा हो, देख रहे होगे रेगुलर है, उसके बाद क्वांटिटी डालनी है, उसके बाद प्रोडक्ट जो टाइप है उसको चूज करना है Intraday एम आई एस, उसके बाद जो टाइप है मार्केट रखना है, उसके बाद आप इसमें कुछ चेंजेस भी कर सकते हैं, आप इसमें लिमिट भी सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे आपके सामने जो क्वांटिटी है आप देख सकते हैं 48, जो मेरा अवेलेबल बैलेंस है दो सौ रुपये है, तो आप 48 क्वांटिटी तक मतलब आप मार्जिन के हिसाब से ट्रेड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं नीचे जो आपका दो सौ रुपये है वो दो सौ रुपये से ज़्यादा अप्रोक्स मार्जिन नहीं जाना चाहिए, नहीं तो आपका ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा। ये मार्जिन के अंतराल होता है। तो आप सिंपली करना क्या होगा, आप देख सकते हैं हम केवल 10 क्वांटिटी ही बाई करना चाहते हैं तो सिंपली Intraday एम आई एस और मार्केट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं जो हमारा मार्जिन है ये चालीस रुपये दे रहा है, मतलब इतना मार्जिन ये दे सकता है, इस क्वांटिटी के हिसाब से चालीस रुपये मार्जिन दे सकता है। तो सिंपली हम मार्केट पे टिक करेंगे। मार्केट टिक करने के बाद आप लिमिट भी सेट कर सकते हैं, क्योंकि जब भी आप बाई करते हैं तो कम रेट में ही बाई करेंगे। यदि आप मार्केट के हिसाब से करना चाहते हैं तो मार्केट के हिसाब से तुरंत बाई आपका हो जाएगा। जैसे हम मार्केट के हिसाब से करते हैं तो मार्केट हमने टिक कर दिया है। करने के बाद आपको नीचे स्वाइप टू बाई कर देना है। जैसे हमने कर दिया तो हमारा जो ऑर्डर है सक्सेसफुल हो चुका है, हमने बाई कर लिया है। तो सिंपली आपको ऑर्डर पर क्लिक करना होगा। जैसे हम ऑर्डर पर क्लिक कर देते तो आपके सामने ऑप्शन आप दिखाई दे रहा होगा कि हमने बाई कर लिया है, जो आप देख सकते हैं ग्यारह रुपये सत्तर पैसे के हिसाब से एम आई एस मार्केट के हिसाब से हमने बाई कर लिया है। अब हमें क्या करना है, बाई तो कर लिया, अब हमें सेल करना होगा। सेल करने के लिए आपको सिंपली अपने जो पोर्टफोलियो है उस पर जाना होगा, न कि इसी पे जाना होगा। जैसे हम पोर्टफोलियो पर चले गए तो आपकी पोजीशन शो कर रहा है। यदि होल्डिंग्स आपकी होती तो होल्डिंग्स में करता, ये जो पोजीशन है ये आप देख सकते हैं, इसमें आप हमने ये बाई कर लिया है। तो अब हम सेल करने के लिए सिंपली इस पर हम क्लिक कर देंगे। जो हमारा शेयर है इसे करते ही आपके सामने ऑप्शन आ जाता है ऐड और एग्जिट। हमें एग्जिट करना मतलब सेल करना है तो एग्जिट पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद आपके सामने जो हमारी क्वांटिटी है वो कम भी रख सकते हैं, ज़्यादा भी रख सकते हैं। आपको लगता है कि अभी ये कम है तो बाद में आप इसे बढ़ा भी सकते हैं। जैसे हमने दस लिए तो दस भी हम शेयर सेल कर सकते हैं या पाँच भी कर सकते हैं आगे हम, लेकिन intraday में एक दिन के अंदर ही आपको पूरे के पूरे जो शेयर हैं वो सेल करने होंगे। तो हम दस क्वांटिटी डाल देते हैं intraday और मार्केट जो रखते हैं। उसके बाद स्वाइप टू सेल पर क्लिक कर दिया। जैसे ही हम क्लिक कर दिया तो देखिए हमारा जो ऑर्डर है वो कंप्लीटेड हो चुका है। तो आप देख सकते हैं जो हमारी हम पोजीशन है, आप ये केवल डेमो है, आप देख सकते हैं ऊपर जो पी एल एन ये प्रॉफिट एंड लॉस है, ये माइनस जीरो पॉइंट फिफ्टी मतलब पचास पैसे का हमें लॉस हुआ है। ये लेकिन ये हम ये केवल डेमो है, इसमें आपको प्रॉफिट भी हो सकता है। आपको से देखिए आप देख सकते हैं। उसके बाद आप क्लिक करते हैं, आप आपके ऑर्डर में आप जाके देखेंगे तो आप देख सकते हैं बाई और सेल दोनों हो चुके हैं, हमारे कंप्लीटेड हो चुके हैं। जो बाई किया ग्यारह रुपये सत्तर पैसे पे और जो सेल किया ग्यारह रुपये पैंसठ पैसे पे। इस प्रकार से आप बाई और सेल करेंगे। उसके बाद हम अपना बैलेंस चेक कर लेते हैं। तुरंत आपका बैलेंस ऐड इसमें हो जाता है। आप देख सकते हैं पचास पैसे का हमने लॉस हुआ था तो इस दो सौ रुपये में से घट चुका है।